तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ बहुत ही काम की kitchen tips शेयर करने वाली हूँ, जिसे देखते ही आप बहुत खुश हो जाएँगे और आपका काम भी बहुत आसान हो जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला जो tips है वो है मेरा नींबू को लेकर के। अक्सर क्या होता है, नींबू का यूज़ जो है हम सभी के घरों में होता है, लेकिन जब हम नींबू का यूज़ कर लेते हैं तो हम जो उसका छिलका होता है ना, उसे फेंक देते हैं। लेकिन आज इसे फेंकना बिल्कुल भी नहीं है तो इसका यूज़ कैसे करना है वो भी मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे करना क्या है कि आपको ना इस तरह से काट लेना है छोटे छोटे टुकड़े कर लेना है, यानी तीन से चार टुकड़े कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं सीज़र से कर रही थी, आप चाहें तो नाइफ़ से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने काट लिया है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं ना जो हम यूज़ नहीं करते, उसको फेंक देते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा रखा हुआ है, इसको मैं फ्रिज में रख देती हूँ। इससे जो होती है ना फ्रिज की बैड स्मेल, वो ख़त्म हो जाती है। तो मेरे पास जब भी छिलका रहता है इस तरह का मैं फ्रिज में रख देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ना एक बर्तन में पानी ले लिया है, आधा छोटा गिलास मैंने पानी लिया है। अब इसको ना अच्छे से पानी को गर्म करेंगे, यानी नींबू का छिलका डालने के बाद इसको अच्छे से उबाल लेंगे, कवर कर देते हैं, धीमी आंच करके इसको पकने देते हैं, ताकि जितना भी इसका जूस है ना इसमें निकल जाएगा और इसका पूरा फ्लेवर इसमें आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने पका लिया इसको अच्छे से और यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से छान के इसको निकाल लेंगे। अब इसका जो छिलका है ना इसको भी ठंडा करने के बाद फेंकेंगे बिल्कुल भी नहीं, इसको डाल देंगे हम प्लांट में, क्योंकि मिट्टी के नीचे दब के ये खाद बन जाता है। और यहाँ पे ये जो पानी है ना इसका, अब इसको ठंडा करने के बाद कोई भी स्प्रे बॉटल आपके पास हो ना, आप उसमें भर लीजिए इस तरह से। तो यहाँ पे मैंने पेपर की कीप बना ली थी, ये देख सकते हैं इस तरह से आप ऐसे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्प्रे बॉटल में भरने के बाद इसका यूज़ कैसे करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे इसका यूज़, अब इसको आप ना अपनी बॉडी के जैसे घुटने हो गए, कोहनी हो गई, काले होते हैं ना, वहाँ पे आप इसको स्प्रे कर सकते हैं, उस पर मसाज कर सकते हैं, अपने हाथों पे भी स्प्रे कर सकते हैं, इसको मसाज कर सकते हैं, या फिर आप फ्रिज में जैसे कि बैड स्मेल आ रही है या कर्टन पे भी डाल सकते हैं, किचन में स्प्रे कर सकते हैं। बहुत सारे इसके यूज़ हैं और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है हमारी बॉडी के लिए भी, हमारे फेस के लिए भी। आप अगर फेस पे दिक्कत नहीं होती तो फेस पे भी कर सकते हैं, वरना हाथ पैर पे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं दूसरा tips आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो ये एक आलू को लेकर के है। सिर्फ हमें एक कच्चा आलू चाहिए जिसको हमें अच्छे से इसको धुलने के बाद इसका छिलका निकाल लेना है और उसके बाद क्या करना है, इसको हमें घिस लेना है। ग्रेटर आप कोई भी ले सकते हैं, मोटा या पतला जो भी आपके पास हो ना आप वो ले लीजिए, या फिर अगर आपके पास नहीं है ना तो आप सिलबट्टे पे या फिर आप खलबट्टे में जिसमें भी आपका मन करे ना वो आप इसको कूट लीजिए अच्छे से। बस क्या करना है, हमें इसका जूस निकालना है, ठीक है। इस तरह से हाथों से दबाने के बाद ना इसको इस तरह से हमें रस निकालना है। बस हमें तीन से चार चम्मच चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं हाथों हाथों से दबाने के बाद भी निकल जाता है। अगर आपसे नहीं बनता तो आप छन्नी में भी रख के दबा सकते हैं या कोई कॉटन के कपड़े में भी रख के दबा सकते हैं। बस इस तरह से जैसे छन्नी से करेंगे ना तो पूरा इसमें जो टुकड़े चले गए हैं वो नहीं जाएंगे। तो मैंने इसको ना निकाल दिया था, चम्मच से साफ़ कर लिया है, बस इसका जूस रह गया इसमें। अब इसमें हमें डालना है एक छोटा चम्मच शहद। अब इन दोनों चीज़ों को मिलाने के बाद आपका जो ये बनने वाला है ना, बहुत ही ज़्यादा काम करेगा ये। अपने फेस पे इसे अप्लाई करेंगे जब ना, इतना ज़्यादा ये ग्लोइंग आपका चेहरा कर देगा ना, जैसे कि आपके चेहरे पर दाग धब्बे हो जाते हैं, मुहासे वगैरह निकल जाते हैं, पिंपल्स वगैरह ना, तो उसके धब्बे रह जाते हैं, साफ़ नहीं होते, कालापन हो जाता है आँखों के नीचे। तो इस तरह से अगर आप लगाएंगे ना तो आपका चेहरा बिल्कुल साफ़ सुथरा हो जाएगा। आप हफ्ते में इसे दो तीन बार अप्लाई कर सकते हैं, कोई इसका साइड इफेक्ट भी नहीं है और बहुत ही ज़्यादा वर्क करता है। तो अगला जो tips है मेरा इस तरह के जार को लेकर के है। मार्केट से अक्सर हम इस तरह से जैसे अचार लेके आते हैं या फिर कोई चटनी लेकर के आते हैं, तो जब हम इसको धुल देते हैं ना तो इसकी स्मेल बिल्कुल भी नहीं जाती है। तो कैसे इसकी स्मेल को दूर करें, बस क्या करना है आपको, तीन से चार आपको लौंग ले लेना है और इस तरह से डाल के आप रात भर के लिए छोड़ दीजिए। जब इसको इसमें रात भर डाल के छोड़ देंगे ना तो जितनी भी इसमें स्मेल रह गई है ना वो निकल जाएगी और बहुत अच्छे से आपका जो जार है वो क्लीन हो जाएगा। या फिर आपके यहाँ धूप निकल रही है तो धूप में भी रख सकते हैं जार को। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से जो ब्रेड है, ब्रेड अक्सर बच जाते हैं, जो ऊपर वाले या नीचे वाले ब्रेड लगे होते हैं ना वो बच जाते हैं, कोई खाना पसंद नहीं करता है, तो आप इसको फ्रिज में रख दीजिए, इससे जो बैड स्मेल है वो ख़त्म।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी।